आफ्टरनून ऑल स्टूडेंट्स तो जैसा कि आप सभी जानते हैं 7th class science में आपका चैप्टर चल रहा है जिसका नाम है न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। इसके अंतर्गत हम बुक वर्क कर रहे हैं। तो आइए, मैंने आपको फिल इन the blanks करा दिए थे सभी अधिकतर, लेकिन दो फिल इन the blanks रह रहे हैं, एक तो सिक्स्थ और एक सेवन्थ। तो देखो सिक्स्थ को देख लो एक बार। अमीबा डाइजेस्ट इट्स फूड। जो अमीबा एक सूक्ष्म जीव होता है, है ना, ऑर्गेनिज्म होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वो अपनी फूड को डाइजेस्ट करता है। कहाँ पे डाइजेस्ट करता है, है ना, मैंने बताया था कि अमीबा में फॉल्स फीट होते हैं जिसे आप स्यूडोपोडिया कहते हैं, उसके द्वारा फूड को डाइजेस्ट करता है। तो इसका क्या आ जाएगा, स्यूडोपोडिया। ठीक है, मैंने पढ़ा रखा है अच्छे से, इसलिए ज़्यादा विस्तार से बताने की यहाँ पर आवश्यकता नहीं है। आगे देखो, स्मॉल इंटेस्टाइन जो छोटी आंत होती है इज अबाउट मीटर लॉन्ग। कितने मीटर लॉन्ग होती है, मैंने बताया था आपको 7.5 मीटर लॉन्ग होती है। ठीक है, इसके बाद देखें आप राइट ट्रू एंड फॉल्स। ठीक है, ट्रू फॉल्स आपको करने हैं against each statement. True false दे रखे हैं आपको, मतलब स्टेटमेंट दे रखे हैं आपको, बताने हैं कि कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स। तो देखो डाइजेशन, जो डाइजेशन है, है ना, डाइजेशन इन्वॉल्व्स, इन्वॉल्व्स माने डाइजेशन में क्या होता है, ब्रेकिंग डाउन क्या होता है, ब्रेकिंग डाउन माने टूटना of food into small insoluble pieces, यानी जो डाइजेशन में जो फूड होता है, भोजन होता है, वो छोटे-छोटे कण, कणों में, छोटे-छोटे पार्टिकल्स में टूट जाता है। और वो पार्टिकल्स कैसे होते हैं आपको पता होना चाहिए, सॉल्यूबल होते हैं, जल में घुल जाते हैं। लेकिन यहाँ लिखा हुआ है इनसॉल्यूबल, यानी जल में अघुलनशील, तो ये तो फॉल्स हो जाएगा, इसलिए देख सकते हो आप यहाँ पे लिखा हुआ है फॉल्स। ठीक है ना, तो फॉल्स लिखा हुआ है, क्लियर है यहाँ तक आपको। आगे देखो फिर, तो इसके बाद देखो second, the tongue helps in mixing food with saliva. जो टंग माने जीभ होती है, हेल्प्स माने सहायता करती है, इन मिक्सिंग माने मिलाने में, फूड को विद सलाइवा माने लार के साथ। ठीक है ना, तो ये क्या है आपका, ये क्या हो जाएगा ट्रू। ठीक है, देख सकते हैं आप। इसके बाद देखो सलाइवा चेंजेस, ठीक है, saliva changes starch into sugar. Saliva जो है स्टार्च को किसमें बदलता है, शुगर में बदलता है। ये भी क्या है आपका ट्रू है। ठीक है, पढ़ लेंगे आप, मैंने पढ़ा रखा है पूरा चैप्टर। इसके बाद देखो most of the digestion of food takes place in the stomach. जो अधिकांश पाचन होता है भोजन का वो कहाँ हो जाता है, पेट में हो जाता है, स्टमक में हो जाता है। ये बात बिल्कुल गलत है, पार्टली होता है ना, बहुत कम पाचन हो पाता है, है ना। अधिक पाचन कहाँ होता है, छोटी आंत में होता है, जिसे आप स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं। तो ये फोर्थ क्या हो जाएगा आपका, रॉन्ग हो जाएगा, यानी फॉल्स। ठीक है, देख सकते हो आप। इसके बाद देखो फिफ्थ, देखो फिफ्थ में क्या करा है, all organism have same method of waste removal from their bodies, यानी जो ऑल ऑर्गेनिज्म जो सभी जीव होते हैं हैव सेम मेथड, एक ही तरीका रखते हैं ऑफ वेस्ट रिमूवल, यानी जो शरीर के वेस्ट पदार्थ होते हैं, यानी वेस्ट मटेरियल्स जिन्हें आप क्या कहते हैं अपशिष्ट पदार्थ, उन्हें बाहर निकालने का, ठीक है ना, शरीर से बाहर निकालने का सभी जीवों में तरीका एक सही होता है, तो गलत है बिल्कुल, सबका अलग अलग होता है, फॉल्स आ जाएगा ना, तो क्या आ जाएगा फॉल्स, ठीक है। आगे देखो, आगे उसने क्या कहा, द कंडीशन इन विच, ऐसी कंडीशन जिसमें excessive and frequent faecal discharge, जिसमें बार बार डिस्चार्ज होता है, फेशियल डिस्चार्ज यानी यानी जो अपशिष्ट पदार्थ होते हैं बार बार बाहर निकलते हैं, तो ऑफ फ्लूइड लीव्स यानी बार बार लूज मोशंस होते हैं, तो उस बीमारी को आप क्या कहते हैं, कॉन्स्टिपेशन कहते हैं। ये बिल्कुल गलत है, उसे तो डायरिया कहते हैं, तो यहाँ क्या आएगा फॉल्स, ठीक है ना। इसके बाद देखो, a sticky film on teeth is called plaque, जो एक स्टिकी मानी चिपचिपी माने जो एक परत होती है, आपने देखा है दांतों पे एक परत होती है ना, ठीक है ना, ऑन टीथ, तो उसे क्या कहते हैं, प्लेक कहते हैं। ये बात क्या है, बिल्कुल सही है, ट्रू आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखेंगे आप मैच द कॉलम, ठीक है ना, ये मैच द लिस्ट है, आप इन्हें देख सकते हैं। तो देखो विली पहला है, किसके साथ मैच है ये, विली आप देख सकते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन के साथ मैच है। तो आपको पता है स्मॉल इंटेस्टाइन में ए, मैंने पढ़ाया था विली आपको, तो ज़्यादा मुझे डिस्क्राइब करने की आवश्यकता नहीं है, मैंने आपको पूरा चैप्टर पढ़ा रखा है। इसके बाद देखो एसिमिलेशन, एसिमिलेशन किससे है, लार्ज इंटेस्टाइन से है, ठीक है, क्योंकि एसिमिलेशन क्या होता है, जब फूड से एनर्जी मिलती है तो उसे एसिमिलेशन कहते हैं, तो वो कहाँ होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है, देख लेंगे आप। सेलुलोज एक रेशा होता है जो रूमिनेंट्स यानी जो जुगाली करने वाले पशु होते हैं उनमें उनके पाचन तंत्र में आसानी से पच जाता है। इसके बाद स्यूडोपोडिया मैंने बताया अभी आपको किससे रिलेटेड है, अमीबा से, ठीक है ना, अमीबा से रिलेटेड है स्यूडोपोडिया। इसके बाद देखो एमाइलेज, जो एंजाइम है एमाइलेज, वो किस में होता है, स्टार्च में होता है, ठीक है। इसके बाद देखो टेंटेकल्स है, टेंटेकल्स जो है आपका वो हाइड्रा में होता है, आप पढ़ देंगे तो हाइड्रा में आपको मिलेंगे टेंटेकल्स, ठीक है ना, मैंने पढ़ा रखा है सब कुछ अच्छे से, तो आप बहुत अच्छे से यहाँ तक कर लेंगे। बुक वर्क आपका लगभग कंप्लीट हुआ, फिर अब क्वेश्चन एंड आंसर्स पे चलेंगे, ठीक है ना, नेक्स्ट क्लास में। तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और लर्निंग वर्क कर लेना यहाँ तक, है ना। All the very best.